जितने लोग आस्था चेनल पर सुन रहे हैं और जितने लोग फेस्बूक यूटूब पर सुन रहे हैं और जितने लोग इस पंडाल में सुन रहे हैं और इस पंडाल के बाहर साथ स्थान शिवलिंग के बताए हैं जहां पर भूल से भी अगर कोई चंदन की उंगलियां लगा देता है साथ इस्थान ऐसे हैं जहां चंदन की मात्र उंगलियां लगा देने से ही शिव पित्र लोग के पित्रों को मुक्ति प्रदान करके बेकुंत लोग का निवास साथ इस्थान और वो साथ इस्थान जो चंदन के बताएगा है पहला भागवान देव अधिदेव महादेव के शिवलिंग पर चंदन का लेपां समझ लेना जरा बहुत अच्छे से हैं आपको लगता है स्वप् कोई मुर्दे दिख रहे हैं या कोई जल रहा है या कोई मर रहा है या कोई चला गया है ऐसा भैल रखता है बच्चों को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा पती को मानी भेजूंगी ऐसा हो जाएगा कोई हमारे कंद कोई गलत तो नहीं कर रहा है आपको लगता है साथ इस बोलो जरा मालूम है ना सबको जहां गणेजी का स्थान है वहां अलक से गणेजी बेठें वान नहीं शिविलिंग में जलाधारी के ठीक सामने राइट में गणेश लेट में कार्थी के बीच में अशोक सुन्दरी तो पहला चंदन बाबा के शिविलिंग पर दूसरा चंदकार्ती के पर चंदन की उंगली चव था अशोक सुन्दरी पर चंदन की उंगली पांच्वा जलाधारी पर चंदन की उंगली छटा जो शिविलिंग का जल बह रहा है इसके ठीक विप्रीत की हो जंदन की उंगली और सात्वा चंदन नंदी के मस्तक के ऊपर जो दोस अवस्या के दिन आपको लगता है कि हमारे पूर्वजों का उद्धार नहीं हुआ हमारे पूर्वजों का कल्यांड नहीं हुआ कहीं अधोगती में कोई चला गया है उसका बस एक बार रोज नहीं जरुवत है प्रती दिन जरुवत ही नहीं महिने में एक बार अगर हमावस्या के दिन भी आपने चंदन के थोड़ा सा चंदन अगर मेरे देव अदिदेव महादेव को साथ इस्थान पर समर्पित किया है अशुक यहाँ पर बढ़नन कर रही है मेना धन्या और कला की कथा कर रही है तीनों ने सनकाद रिशियों से मांगा चंदन भगवान को अती प्रिय होता है और चंदन ही ये कैसा होता है जो पित्रों को भी प्रिय होता है जिसका इस पर शमात्र लगने से पूरवजों का कल्यान हो जाता है वो चंदन का स्थान तो आप लोग जो पशुपती वरत कर रहे हो या कोई भी उपास करते हो कई लोग करते हैं हमने करा नहीं हुआ क्यों नहीं हुआ उसमें हमारी गल्तियों को में चाहिए यह देखे आप जैसे यह शिबलिंग रखा है आपने जल चड़ाया अब जल आप यहां से चड़ा रहे हो तो दीरे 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 चड़ाएं जिससे चीटे बाहर ना यहां तक चीटे रहे जलाधारी तक चलेगा बाहर ना गिए और कर और एक बात का स्मर्ण रहै में यदी है बेल पत्री फूल पती जल चड़ाने के बाद ये सब अगर नीचे गिर जाए जलाधारी पर गिर गाया या नीचे उतर गया तुम्हारा पूरा जल चड़ा तुमारे पास में अभीर नहीं है गुलाल नहीं है कुछ भी नहीं हो तो भी अपने हाथ की पीं उंगलियों से रेखा नों खीच कर और फिर जो माला आधिक आधिक भगवान की रखी थी उसी से भगवान का वापिस पूरा श्रंगार करकर फिर वापिस आईए बहान को पून श्रंगार भगवान का पूर्ण शंगार करकर आई कई लोग जल चड़ाने के बाद में भगवान का जो फूल पत्ती नीचे रखी रहती है हम यह नहीं करें कि आप अपने घर से लेकर जाओ आपके पास में कुछ नहीं एक लोटा जल चड़ा जल चड़ाया जो फूल पत्ती नीचे रखी हुई है उसी को उठाकर उसको रखकर उसी फूल से भगवान का खूफ सुनदा भगवान का करकर फीर आई है क्यों शिव का जब हम शंगार करकर आते हैं माता पार्वति जी ने देव अधिदेव महादेव का शंगार किया है आप लोगों कि स्मरण में होगा राम जी ने माता जानकी का शंगार किया है राम चरित सुनी है कथा रामयंड सुनी है आप लोगोंने रामयंड सुनी होगी तो उसमें माता बेकी है शिला के ऊपर और भगवान राम उनका शंगार कर रहे हैं एक कववा आता है वो चोच मार कर जाता है सारा बतानता अप लोगों ने श्रमन किया तो राम जी माता सीटा का शंगार करते हैं भगवान कृष्ण राधा जी का का सुन्दार करते हैं कि केवल एक देव अधिद्यों महादेव की कथा एसी है जिसमें पार्वती जी शिव जी का सुन्दार करती है कि शिव का सुन्दार कि किसलिए कि क्यों कहा जल चड़ाने के बाद वहीं पर पड़ी हुई पत्ती से फूल से जो चड़े हुए फूल है चड़ी हुई पत्ती है चड़ा हुआ निरमाल है जो भी शिव जी का है कि उसी को धोकर वापिस भगवान का शंगार करकर आना चाहिए किस लिए कि हे भोले ना जब मैं इस संसार सागर से जाओं अखंड सुहाग लेकर पूरी शंगार करकर इस धाम से जाओं ऐसी कि जो पड़ा हो जो पर चंदन नहीं है हाथ से चंदन का समर्ण होना चाहिए लेकर आईए कि मेरा ये कार है बाबा और आपको करना है लाखों के दुखडे जो तूहर गया डमरू वाले फिर मेरे दुखडों को देखकर क्यों डर गया डमरू वाले और शुमापुर्ण की यही सबसे वड़ी आनन्रता की आपको आग लगे बसती में और अपन रहो अपने मस्त रहिए जो ज़्यादा गाली दे ताना दे अपसब्द बोले जो तुमको ताने पर ताना दे तुम और जोड़ा खजूर वाली चोठी बना और यसा बक्तल लग अपने तो पनी भक्ती करो संकर के बजन में डूबे रहो राम नाम कृष्ण नाओं में डूबा अपने क्या करना महराज राम की दृष्टी में शंकर की दृष्टी में राम बड़े हैं क्रिश्न की दृष्टी में शिव की दृष्टी में क्रिश्न बड़े हैं क्योंकि भगवान करें मुझसे बड़ा मिरा भक्त होता है भक्त मुझसे बड़ा है तो जो भगवान की भक्ती करता है भगवान उसको बड़ा से पिर वो केसा भी भक्त हो देवराज नाम का ब्रहमन चोरी का धन लेकर शंकर जी के मंदिर में गया था ब्रहमन देवता कथा सुना रहे थे और एक छण की कथा उसके कानों में पड़ गई और वहाँ से वो चल दीया अब जो ब्रहमन देवता कथा सुना रहे थे उनको क्या मालूम था कि चोरे वो तो भक्त समझ रहे थे उनको नहीं मालूम कि ये चोर है उनको तो भक्त समझे जैसे बेल पत्र के ब्रक्ष के नीचे चड़ाया गया पानी हमारे पित्रों को प्राप्त हो जाता है शिब जी को चड़ाया गया पानी ठेटिस कोटी देवताओं को प्राप्त हो जाता है उसी तरह भगवान देव अदिदेव महादेव को समर्पित करा गया एक बेलपत्र तीन लोक के हमारे संपून देवी देवात जो भी विराजमाने उन्स सब को प्राप्त हो जाता है जल की बड़ी महत्वता है कि जल शिवजी को जब चड़ाया जाता है जल जब हम बेलपत्री के पेड़ के नीचे चड़ाते हैं पीपल के वरक्ष के नीचे जल चड़ाते हैं आउले के वरक्ष के नीचे जल चड़ाते हैं तो उसके कितनी कितनी महत्वता होती है और इसकी घ्ठार्णिर भान थो किपंगी आवpa कि उसकी मूलता है तुनिया के लोग वले ना समझे पर उसमें पहले का निय निय मैं हमारा पहले जो भोजन होता था भोजन बनता था उसमें आउले की खटास डाली जाती थी आज के जमाने में तो लोग टाटरी डाल दें निप्बू डाल दें ये सब बात की बात है आउला इसलिए डालते थे क्योंकि अड़ियां मजबूत रहती अब आज के समय में तो कहां लोग बगब बस चबन प्रास मिल जाए आउले का तो खालेवे पर नियम अगर माता है बनाए कि आउला नूमी पर आउले के ब्रक्षे से आउले लेकर आवे आउला नूमी के समय पर बहुत आउले आते हैं तो उसके बाद में उसके पहले कभी भी लिया और आउले के आउले कटे करकर और वो ही जब डाल सबजी भाजी बना उसमें पटक दो थोड़ा सा एका दाउला तो उसका जो रस्तत वाई शरीर की अड़ियों के लिए अचा तो हमाने यह बेलपत्री का व्रक्ष पीपल का व्रक्ष आउले का व्रक्ष इन तीनों जगहाँ पर जो जल चड़ाया जाता है उसकी महत्वत्ता भी हमारे यह दरुश आई गई त्रेक्टिकल करना जब जिस दिन लगे कि रेपार ठीक नहीं चल रहा है आज पैसर चाहिए और आनी रहा है आज तुमें पांच हजार की दस हजार की पचास हजार की एक लाग पांच लाग की जरुवत है और कहीं से आव उसकी का भाग है वो हमारी ओर ओर हैं ज्क ओर गोड़न को फूल देते हैं आपको मालों होगा ना भगवान को उऽकी पुश्प में तो कुष्प का मुझ का रखते हैं भगवान की और मतलब जैसे दो चाहर टो को पुश्ब कर दोगे तो फूल कम कि तर रोखें बगवान क और डंडी का मुक के दर रखोगे अपनी और उसी तरह जब अपने तारे की सिद्धा के लिए अपन कोई तारे कर रहा है किसी को देना है हमको तो यह पुश्प का मुक बाहर की ओर रखना हमें को जब काउंटर पर रखे तो सम्मू कर रखे कि इससे हमें कुछ पराप्त हो पर दुनिया के लोग उल्टा फूल चड़ाते भगवान को तुम हमें से देखना है संकर जी के मंदिर में जाएंगे तो जो शिविलिंग होगा ना संकर भगवान का जितने भी जितने पूजन करने वालों को देखोगे ना ये संकर जी का रिजहाने के लिए कितंव पूल ब़गवान को देना चाहिए बोलो तो कितने पुष्प बगवान को समर्कित करना चाहिए महाराइब भगवान को कितने पुष्प देना चाहिए रजहने के लिए भगवान को अभी यहाँ से आवाज आई थी चार पुष्प भगवानों को समर्पित करना चाहिए कितने पुष्प? चार बच्पन, जवानी, अदेडी और बुढावा चार अवस्था सवारने के लिए भगवान को चार पुष्प दिया जाते है पुष्प देते समय जिस दिन तुम भगवान को पुष्प दे रहे हो उस दिन हमें कुछ भी नहीं कहना हमारी तरफ से ये पुष्प भगवान से कहे पुष्प भगवान से क्या करता है कि भगवान मुझे में जैसी सुगंद है वैसी इसके जीवन में सुगंद देना पुष्प करता है भगवान जैसी मुझे में ताजगी है इसके जीवन में वैसी ताजगी देना पुष्प कहता है भगवान जैसे मेरी पत्तियों में रस है इसकी जीवन में खुशियों का रस भर देना ये पुष्प कहता है भगवान से हमें नहीं करना भगवान से कुछ भगवान को पुष्प दे दिया तो भगवान समझ रहा है तो याद आया इस टेज पे ऐसा लड़ हमारे यह तो ब्याव में जब भावर होती है उसके पएले जय माला कराते हैं माला पिना देते हैं तो यह फूल मूल का चकर तो हम को समझ महीं नहीं आए तो हमने कुछ यह फूल काई को दिया तो का का गुरुजी समर्पन के लिए दिया पर हमारे यह इसा विलान नहीं है फूल वगरा देने का आप भले दुनिया के दिखावे के चक्तर में कुछ भी करो वो अलग बाते पर हमारे शास्त्रों में ऐसा कुई प्रमाण नहीं कि पुश्प आप किसी संसारिक मनुश्य को दे पुश्प अगर दिल से कुछ देना है तो वो भगवान को दो भगवान को समर्गा हाँ कोई गुरू है सत्गुरू है हम तो उनके लिए भी कहेंगे अगर कोई गुरू जन आया तो उसको पुश्प देने की जगह पत्तियां निकालकर उसके चरणों में बिच्छा दीजी हमारे गुरू के चरणार जैसे शबरी अमबा आती की हैं की शबरी अमबा रोज से ये सेज विचा कर रखती बगवान आएंगे इंतजार करती बाट जोती आएंगे और बगवान आएंगे भगवान पराप्त हुए और जिए शबरी अमबा की धरवाजे पर जैसे भगवान के विच्छ भिखेर देती है आप भी गुरुजर्ण के लिए प्रमातमा के सुख के लिए अप ये नहीं की भगवान को बहूत कुछ दो भगवान को अगर चार पुश्प भी दे रहे हो तो बहुत है झालेगा तो यहां तो शिव महापुरान में तो ये भी नहीं इखा कि पंकडी भी दो, शिव महापुरान को करती अपना दिल दो भगवान, क्या दो, अपना मन, अपना भगवान को दे दो, भगवान को संपना नहीं, धन नहीं, दोलत नहीं, सत्ता नहीं, तुमारा वेभाव नहीं, और भो भी अच्छा देना यहां पड़ान को वह दो जो भगवान के पास में नहीं नहीं है हम भगवान को वो देते हैं जो भगवान के पास में है लिया जड़ा हो खूल ले जा भगवान को गेंदा का फूल चड़ा दो माला चड़ा दो ये चड़ा दो तो भगवान को भगवान से भी तो पूछो तुम्हें अच्छा क्या लगता है बता हम तुम्हारे हो जो प्लमारे पास में नहीं है और किसी ने दिया तो में उसमें तुरंत फाल पीको सब लगवा लुगूं के त्यारी करके रत्रच रगदिया है वह रखोगी ना को गयों और मानुमपड़े किसी नीली आफ फॉसक्षारी देद −धा तुम्हारे प्रकामानी रही तो तुमने बवह को देदी थोड़ी अगर गणवड ती तो भागवजी पे चड़ाइए भाग वत पेस चाब तो बोता है कोई पूछा था कि गुरु जी यह दुनिया के लोग आरती में खोटा सिक्का क्यों चड़ाते मंदिर में चड़ाएंगे धर्मकी जगाँ पर चड़ाएंगे अच्छी जगाँ रहेंगे पर तो हमने कहा वही सीरी सीरी बात है जो दुनिया में कहीं नहीं चलता वो इसी के पास चलता पी निभाता यही है जिसको सब ठुकरा दें जिसको सब निकाल दें जो कहीं ना चले वो महादेव के चरणों में चले एक बार शुंकर के पहुँचा खोटे सिक्के को भी चपटी भबूत में हैं खजाना कुवेर का बता वो समसान की भबूत कहीं चले अरे बोलो तो कहीं नहीं चले अगर कोई मुर्दा जलाने जाए तो घर आके नहाए तो पत्नी करें बहार वाल्टी रखिए इतना लो जा औ अगर एस भी घुज जाए घर में फिर देखो तुम्हें तो अकल ही देंगे मुर्दा जला के आए हो पूरी अकल महीं पे छोड़ी आए है संसान में बाहर जाओ ना हो कपड़े भी महीं छोड़ दो महीं कीले करो जिस गाड़ी पर आए हो गाड़ी पर पंदल वाई जब विचार करना संसान की रात कहीं ही चले पर एक ही को चले किसको मारे वो उसके पास ऐसी चले कि वो भसमी करोड़ों की हो जाती